नमस्कार और वल्कम टू इस्मार्ट रेव्डे चनल जैसा है कि दोस्तो आपको जानकारी है कि एम्स दिल्ली में नर्सिंग ओपिसर की 3055 कुल वेकेंसी को जारी किया गया है और कुल 18 एम्स इंसिटूट में इस वेकेंसी को यहाँ पर निकाला गया है और इस वीडियो में मैं आपको पिछले एर का cut-off list में दिखाऊँगा साथ में categories wise भी आपको list देखने को मिलेगा all India rank भी मैं आपको दिखाऊँगा with prove के साथ और साथी साथ इन सभी चीजों को analyze करने के बाद मैंने एक expected cut-off chart तियार किया है categories wise उस chart को भी आपको जरूर देखन चाहिए जो exam point of view से बहुत ज़्यादा important है तो चलिए friends बिना किसी देरी के हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं उससे पहले हमेशा की तरह अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजीट कर रहे हैं तो इस चैनल को subscribe करने के साथ साथ दोस्तों notification bell को जरूर पैस करके रखें क्य जाएगा उसको join कर सकते हैं और आप मुझे instagram पे भी follow कर सकते हैं ठीक है तो मैंने दोस्तों पिछले वीडियो में ही इस तर related मैंने सारी जनकार यहाँ पर provide कर रखी है और यहाँ पर date भी देख सकते हैं और यहाँ पर दोस्तों फॉर्म भरने की last date है तो जो भी interested candidate है चाहे male हो चाहे female हो आपके घर परिवार में कोई भी हो अगर उन्होंने यहाँ पर BAC nursing वगरा किया हुआ है तो उनका यह form जरूर fill up किजिएगा ठीक है इस भरती के बारे में अगर आप पहली बार form fill up कर रहें तो आपको exam pattern का भी सारा चीज़ का यहाँ पर जानकारी वगरा होना चीए तो exam pattern की बात करें तो यहाँ पर 200 question पूछे जाएंगे जो 200 ही marks के होंगे MCQ type question पूछे जाएंगे और 180 जो question पूछा जाएगा दोस्तों यहाँ पर जो है जो आपका subject है मतलब जो आपका BAC nursing वगरा किया हो है उस से related यहाँ पर 180 question आएंगे और सिर्फ 20 question जो है general knowledge और aptitude से आएंगे ठीक है और one third की यहाँ पर जो है negative marking भी इसमें होती है इसके लावा दोस्तों qualifying marks जो यहाँ पर बता रखा है अगर आप general EWS के candidate है तो आपको 50% लाना होगा दोस्तों का अगर आप दोस्तों OBC candidate है तो 45% और SST candidate है तो यहाँ पर 40% यहाँ पर लाना होगा यहाँ vacancy की detail यहाँ पर पूरी दे रखिये तोटल जो है कुल 18 यहाँ पर institute यहाँ पर सामिल कर रखा है जिसमें दोस्तों यहाँ पर general की vacancy है OBC NCL की vacancy है और SST की vacancy है ठीक है इस बार EWS को सामिल किये गया है पिछले बार जो vacancy है आई थी दोस्तों उसमें EWS की seat नहीं थी लेकिन इसमें जो है EWS की भी vacancy इसमें सामिल किया गया है टोटल vacancy यहाँ पर last में देख सकते हैं दोस्तों 3,000 यहाँ पर 55 कुल vacancy जारी किया गया है in total 18 यहाँ पर aims institute में ठीक है तो आप सभी के लिए यह best opportunity है इस opportunity को आपको हाथ से नहीं जाने देना है और जो भी आपके पास qualification है इस से related इस भरतिस से related तो आपको आपके घर परिवार में कोई भी चाहे male हो चाहे female हो उनका यह form जोस्तों जरूर फिलब करवाईएगा टिक है यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं पिछली एरका में यहाँ पर cut up वगर है यहाँ पर दिखाऊंगा overall rank यहाँ पर कितना number जो बच्चे लेकर आए थे उनकी rank 1 आई थी और सबसे lowest rank लाने वाले का यहाँ पर कितना यहाँ पर जो है number लेकर आए थे उनका lowest rank भी मैं आपको दिखाऊंगा ठीक है तो सबसे उपर आप देख सकते हैं All India Institute of Medical Science, New Delhi और यहाँ पर nursing officer और यह जो cut up देख रहे हैं दोस्तों 2018 में जो vacancy आई थी उसका यहाँ पर दिखाऊंगा और latest 2022 में भी जो vacancy आई थी उसका भी मैं दोस्तों यहाँ पर new Delhi का ही मैं आपको prove के साथ सारा यहाँ पर overall यहाँ पर rank और cut up अगरा दिखाऊंगा ठीक है तो उस समय जो उस तो vacancy जो निकाली गए थी 551 और 121 और बढ़ 200 नंबर का यहाँ पर paper होने वाला है इस बार भी 200 नंबर का ही 203 इसमें 200 नंबर का ही paper होगा और इसमें one third negative marking भी है ठीक है तो इसमें देख सकते हैं यहाँ पर OBC candidate है general का merit list का है यहाँ पर clear किया है और उन्हों 151.33 नंबर लेकर आए हैं और overall rank जो है इनका one रहा है और overall rank य होगा है यह तो होगया highest journal का और general का ही सबसे lowest की हम बात करेंगे तो यहाँ पर सबसे lowest हम देखेंगे दोस्तों यहाँ पर lowest के बारे में भी यहाँ पर जो है यहाँ पर देखने को मिल जाएगा यहाँ पर देख सकते हैं 116.667 यहाँ पर गया हुआ है और यहाँ पर overall rank जो है 320 गया हुआ है इसके लावा यहाँ पर OVC का देखेंगे OVC non creamy layer category का इसमें दोस्तों यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर 124.333 highest cut up यहाँ पर गया हुआ है OVC non creamy layer का और सबसे lowest cut up की बात करें दोस्तों तो 112 पे भी हुआ है 111 पे भी हुआ है 110.667 में ही और OVC non creamy layer में ही यह 99.667 पे भी यहाँ पर cut up गया हुआ है इसके लावा SC category की बात करें तो SC category में सबसे highest number 116.667 पे cut up उटा है और overall rank यहाँ पर 334 यहाँ और सबसे lowest की बात करें तो सबसे lowest दोस्तों यहाँ पर 104 यहाँ पर गया हुआ है और यहाँ पर SC category में ही PWBD candidate का 88 और 86 पे यहाँ पर cut up है यहाँ पर गया हुआ है इसके लावा SC category की बात करें तो यहाँ पर 113 यहाँ पर highest गया है overall rank यहाँ पर 494 यहाँ पर देख सकते हैं और सबसे lowest की बात करें तो 101 यहाँ पर गया हुआ है तो यह तो आपने देख लिया 2018 का अब मैं आपको दिखा देता हूँ 2022 का सबसे उपर आप पढ़ेंगे All India Institute of Medical Science New Delhi और यहाँ पर nursing officer यहाँ पर आप देख सकते हैं ठीक है और इसमें यहाँ पर देख सकते हैं 2022 ठीक है सबसे उपर यहाँ पर बता रहे है list is merit wise not role number wise तो SC male candidate की बात करें तो यहाँ पर 100 आप देख सकते हैं जिसमें यहाँ पर overall rank यहाँ पर 1 हासिल क देख सकते हैं यहाँ पर 100 और 99 इसके लाबं AWS में फिमेल कैटिगरी का 99 इसके लाबं ovc female कैटिगरी जितनी भी यहाँ पर어지 fi female का ही अभी चल रहा है इसके लबाँ SC male candidate के हम बात करें तो यहाँ पर SC male candidate का यहाँ पर देख सकते है 99 मतलब जितना भी आप यहाँ पर देख पर है 99, 99, 97, 96 यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा cut-up है ठीक है तो यह सारा cut-up यहाँ पर आपको निकाला गया है और इस बार number of candidate भी ज़्यादा appear होंगे तो यहाँ पर इन सभी चीजों को देखने के बाद मैंने जो cut-off chart त्यार किया है उस cut-off chart को भी एक बार जरूर देखिएगा जो exam point of view से बहुत जादा important है यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिल जाएगा expected cut-off list यहाँ पर देख सकते हैं आपका paper जो है 200 question आएंगे 200 marks की होगा और one third negative marking है यह सारी चीजे मैंने आपको already बता दिया है और इसमें अगर आप general category से belong करते हैं तो इस बार दोस्तों आपको 145 से लेके 155 के बीच आपको number लेके आना ही आना होगा क्यों आपने देखा दोस्तों 155 अगर आपको इसमें क्या करना है अगर आपको overall rank आपको अच्छा लेके आना है अच्छा यहाँ पर जो है आप करपाई ठीक है इसके लावा OBC NCL की बात करें तो 130 से 140 के बीच नमबर आपको आना चाहिए अगर हम EWS की बात करें क्योंकि इस बार EWS की भी वेकेंसी है और EWS की बात करें तो 120 से 130 के बीच नमबर आना चाहिए अगर हम SC की बात करें तो 115 से 120 के बीच और ST की बात करें त 105 से 115 के बीच और PWBD की बात करें तो 95 से 105 के बीच यहाँ पर नमबर अगर आपका आ रहा है तो येकीन मानिए दोस्तों आपका यहाँ पर जो है तो इस वीडियो में इतना ही वीडियो को अपने साथी तक जरूर सेर कीजिएगा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्स पर वाचिंग जहिंद